हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक तू मदर्स लाइफ आज जो में रेसिपी आप लोग के साथ सेर करने जा रहे हूं वो है लच्छा ओनियन सालिट की इन धावा स्टाइल यानि की प्याज की सलाद जो की बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम चीजों जो की हमेशा आपके घर में अबलेबल रहता ही रहता है उसी से बनाया है तो चलिए मैं अपना विडियो स्टार्ट करती हूं और यह जो अच्छा ओनियन सालिड है आप इसे कबाब के साथ रोटी सबजी के साथ राइस डाल के साथ किसी के साथ भी ले सकते हैं और अपने खाना को और भी टेस्टी कि अब इसे एक बॉल में ट्रांसफर कर लें इस तरह से अब आपको क्या करना है दो हरी मिर्च लेना है और उसे करना तिके भी निख से कुट करके उसके अंदर जो स्टीड से यानि की बीजween को निकाल के सब्सक्राइब कर लेना है तक히 जो सैलिड यह ज्यादा थीखे नहों और अच्छे से बारीकी से कि नख अज़ेँ न अशीड़ेनगे नहाँ पीर आपको क्या करना ह We यानि सारे जो स्लाइसेज है उसमें रिंग को अपनी काल दें और इस तरह से लच्छेदार बना लें अब इसमें हम लोग मसाले को डालेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने आधी छोटी चमच कास्मिरी लाल मिर्च लिया है उसके बाद हम लोग डालेंगे रोस्टेट जीरा फिर डालेंगे चाट मसाला चाट मसाला ना हो तो भी चलेगा उसके बाद डालेंगे पिंच ब्लैक पेपर और फिर नमक स्वादानुसान इस तरह से और फिर हम लोग डालेंगे हरी मिर्च जो मैंने बारेकी से कट करके रख अब लोग क्या करेंगे हाफ लेमन जूस डालेंगे जो पहले मैंने पहले से ही कट करके रखा था इस तरह से पूरे हाफ को डालना है ताकि जो फ्लेवर है वो अच्छे से आए और हलके हाथों से उसे मिक्स करना है इस तरह से आप देख सकते हैं कितना बड़ी है बनके तयार हो गया है अब क्या करना है ध्यान रखना है लास्ट में आपको धनिय पत्त जो मैंने काट के रखा था उसे डालना है पहले न डाले बाद में डाले तो यह मेरा लच्छा ओनियन सैलिड बनके तयार हो गया है सर्व करने के लिए आप इसे जरूर ट्राइ करें बहुत ही अच्छा बनता है और किसी वीडियों के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं